हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का लर्न एंड फन पे मेरे साथ। मेरा नाम है तान्या शर्मा और मैं आप लोगों को इस चैनल पे class 11th की इंग्लिश पढ़ाने वाली हूँ। एंड जस्ट इन केस आप लोगों ने ह्यूमैनिटीज ऑप्ट करा है तो मैं हिस्ट्री भी आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ। आप लोगों ने मुझे class 10th learn and fun के चैनल पे देखा होगा एंड पढ़े भी होंगे, मोस्ट प्रोबेबली क्लास 10th में मैराथन्स वगैरह अटेंड करी होंगी। उसी प्यार के कारण 11th में भी आप लोग मुझी से पढ़ने वाले हो एंड इस चैनल पे आपको सारे के सारे चैप्टर्स मिलने वाले हैं। सो, जो फर्स्ट चैप्टर था the portrait of a lady, वो मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगी, अगर किसी ने भी नहीं देखा है वो फर्स्ट चैप्टर तो आप लोग देख सकते हो। class 11th का जो फर्स्ट चैप्टर है उस फर्स्ट चैप्टर को के नीचे ही, वो जब चैप्टर खत्म हो रहा है उसके नीचे ही एक पोम दे रखी है फोटोग्राफ, जिसे हम लोग आज बहुत बढ़िया तरीके से कर देने वाले हैं। मैं आपको शुरू में ही बता दूं कि जब मैं आपको ये पढ़ा दूंगी तो हम लोगों ने एक चीज़ चालू करा है कि ना मैं आपको होमवर्क दिया करूंगी 5 क्वेश्चंस, ठीक है। एंड आप वो लोग होमवर्क आप लोग करोगे कैसे कि डिस्क्रिप्शन में ही आप देखोगे कि एक गूगल फॉर्म दिया हुआ है, ठीक है, उस पे आप उस लिंक पे क्लिक करके आप लोग क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हो। क्योंकि मैं तुम लोगों को हमेशा बोलती हूँ कि यार क्वेश्चन प्रैक्टिस किया करो, क्वेश्चन प्रैक्टिस किया करो, तो कितना अच्छा होगा कि जो आज मैं तुम्हें पढ़ा रही हूँ है ना, उसी से रिलेटेड मैं 4 से 5 क्वेश्चन तुम्हें दे दूं देखने के लिए कि तुम्हें कितना आता है, और वो रिस्पॉन्स मेरे पास आ जाए, समझ रहे हो। तो मैं देख भी पाऊंगी कि कितने बच्चे मुझे सीरियसली देख रहे हैं, क्योंकि यहाँ तो मैं बोल जाती हूँ कि कॉमेंट कर देना, आधे बच्चे करते हैं नहीं करते, बट अब मैं जेन्युइनली ये देख पाऊंगी कि कितने बच्चे हैं जो मेरी बात मान रहे हैं। और बिल्कुल फ्री लिंक है, ऐसा नहीं है तुम्हें पैसे भरने, कुछ, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। बिल्कुल एक एकदम फ्री लिंक है कि what you guys need to do, उस लिंक पे क्लिक करो, 5 क्वेश्चन आएंगे, अटेम्प्ट करो, खत्म, ठीक है। ये जब देख लोगे उसके बाद करना। दूसरी चीज ये भी हमने शुरू करा है, मैंने ये सोचा है कि जब भी मैं आपको चैप्टर पढ़ा दूंगी उसके नेक्स्ट डे मैं आपके लिए मेंटी क्विज लेकर आया करूंगी उस चैप्टर से रिलेटेड। जैसे आज आप लोग ये देख रहे हो A photograph, मैं भी आपको पढ़ा दूंगी बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही मजेदार तरीके से एक एक चीज मैं आपको पढ़ा दूंगी। कल, अब कल होगा हमारा मेंटी क्विज इसके ऊपर, ठीक है। कल शाम 6 बजे मेंटी क्विज होगा, जिसके लिए आपको आना है ये देखने के लिए कि आपने आज कितना सीखा, तो आपकी प्रैक्टिस भी इससे होती रहेगी। अब हम लोग बच्चों शुरू करते हैं फोटोग्राफ class 11th की फर्स्ट पोम, शिर्ली टॉलसन ने इसको लिखा है। अब इस कविता के अंदर हम लोग क्या देखने वाले हैं, सबसे पहले तो यार मैं आप लोगों को बता दूं कि प्लीज आप लोग नाम याद रखा करो कि ये जो पोम है ये लिखी किसने है, ठीक है, इसकी पोइट या पोइटेस कौन है, क्योंकि ऐसे 1 मार्कर के क्वेश्चन आपके पेपर में पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। सो ये जो, अ, पोम है फोटोग्राफ शिर्ली टॉलसन ने लिखा है, इस पोम के अंदर वो रिकॉल कर रही हैं अपनी मम्मी को और उनकी मेमोरीज को। एक्चुअल में उनकी मम्मी अब नहीं है, शी इज नो मोर, तो वो याद कर रही है अपनी माँ की यादों को और अपनी माँ को कि जब मेरी मम्मी जिंदा थी तो वो कैसे अपने बचपन को याद करके हंसती थी। ठीक है, फोटोग्राफ आपको पता है ना क्या होता है, एक पिक्चर। आजकल हम लोग बहुत सारी पिक्चर्स लेते हैं ना, क्यों लेते हैं? मेमोरीज के लिए कि भाई ये जो मोमेंट हम लोग स्पेंड कर रहे हैं ये हमें याद रहेगा कि देख हम इस दिन यहाँ पर गए थे। जब भी हम लोग फोटो को देखते हैं तो हमें क्या लगता है, अरे वाह यार उस दिन तो तेरा भाई यहाँ गया था, है ना, हमने ये करा था वो करा था। तो बेसिकली यहाँ पर भी जैसे कि हम टाइटल से ही पता लगा सकते हैं फोटोग्राफ, तो जो हमारी पोएटिस की मम्मी होती हैं जब वो जिंदा थी तो एक फोटो को देखकर, उनके बचपन की फोटो थी, तो वो अपने बचपन को याद करा करती थी। एंड वो फोटो किस बारे में थी? जब उनकी मम्मी बारह साल की थी, ठीक है, तब वो बीच पे गई थी अपने कजिन्स के साथ, तो वो वो फोटो थी। तो याद करती है पोएटिस कि जब भी वो अपनी मम्मी के साथ बैठा करती थी तो कैसे उनकी मम्मी एक फोटोग्राफ को देखती थी जो उसकी मम्मी के बचपन की थी और याद करती थी उनका बचपन और बहुत हंसती थी, बहुत खुश होती थी। अब बारह साल पहले उसकी मम्मी उसकी लाइफ से जा चुकी है and she can not explain her grief on her mother's loss. Obviously ये जो लॉस है ये इतना बड़ा है कि कोई भी अपना ग्रीफ इस पे व्यक्त नहीं कर सकता। तो इसी बारे में ये कविता है। शुरू करते हैं हम लोग। फर्स्ट फोर लाइंस में लिखा है, the cardboard shows me how it was. Cardboard का मतलब यहाँ पर क्या है basically? Obviously again a picture. पहले के जमाने में अगर आप देखोगे तो जो फ्रेम्स आते थे वो कार्डबोर्ड के बने आते थे, तो यहाँ पे कार्डबोर्ड का मतलब क्या है? Photograph. So the cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling. Paddling का मतलब क्या होता है? To walk in shallow water. ज्यादा गहरा पानी नहीं होता बीच पे, उसको शैलो वाटर बोलते हैं और उस पर वॉक करने को पैडलिंग बोलते हैं। Each one holding one of my mother's hand. अब यहाँ पे लिखा है each one holding one of my mother's hand, यानी कि शायद ये जो बीच वाली लड़की है ये हमारी पोएटिस की मम्मी है। And she the big girl some twelve years और सो। तो अब यहाँ पे इन चार लाइंस में क्या बात हो रही है वो हम यहाँ समझेंगे। सो, इन लाइंस में बच्चों जो पोएटिस है वो क्या कर रही है, एक ओल्ड फोटो एल्बम को देख रही है जो कि कार्डबोर्ड का बना हुआ है, एक ओल्ड फोटो को देख रही है। एंड पिक्चर के अंदर उसे क्या दिख रही है? तीन लड़कियां, ये वो फोटो है, ठीक है। पिक्चर के अंदर उसे तीन लड़कियां दिखाई दे रही हैं who are walking on the beach holding each other hand, जो कि बीच पे बीच पे वॉक कर रहे हैं, इन्होंने एक दूसरे के हाथ जो है बेटा जी वो पकड़ रखे हैं। The girl in the middle is the tallest and oldest. अब ये जो मिडिल वाली लड़की है, एक तो ये टॉल भी है, दूसरा ओल्डेस्ट मतलब इन दोनों से ये बड़ी भी है। And other two girls on each side are younger than her. And जो बाकी की दोनों लड़कियां हैं वो इससे छोटी हैं, और ये तीनों कौन है? कजिन्स हैं। The girl in the middle is the poet's mother. अब ये जो बीच वाली लड़की है ये कौन है? मदर है। किसकी? हमारी पोएट की।
ठीक है। And, uh, she is around 12 years old when the picture was taken. And हमें पता चलता है कि जो पोइटेस की मम्मी है वो लमसम 12 साल की थी जब ये पिक्चर ली गई थी। तो समझ में आया, बोला गया है कि ये जो Photograph है ये मुझे दिखाता है when the two girl cousins went paddling, जब क्या थी, कजिन्स जो थे कहाँ गए थे, बीच पे गए थे एंड वहां पर वो शैलो वाटर में वॉक कर रहे थे। दोनों कजिन्स ने क्या कर रखा था, मेरी मम्मी का एक एक हाथ पकड़ रखा था एंड she, she मतलब उसकी मम्मी, वो क्या थी, बिग गर्ल, बिग गर्ल मतलब दोनों कजिन से ही बड़ी थी एंड लमसम 12 साल की थी जब ये फोटो ली गई थी। समझ में आया? जैसे अब मैं मेरी मम्मी की पुरानी शादी की फोटो देखती हूँ, बोलती हूँ अरे यार वाह मम्मी आप तो क्या लग रहे थे, आप तो क्या थे, है ना, ऐसे मैं करके बोलती हूँ। तो वो मेमोरीज याद आती है ना मम्मी को भी अपनी शादी की, मुझे भी आती है। वैसे ही ये भी अपनी मम्मी की पुरानी फोटो देख रही है। अब आगे चलते हैं। All three stood still to smile through their hair. Still का मतलब क्या होता है? Not moving, motionless, बिल्कुल ऐसे खड़े रहना। जब भी फोटो लेनी होती है, पोस्ट करना होता है, हम लोग ऐसे खड़े हो जाते हैं ना, बिल्कुल हिलते नहीं है, राइट। आजकल तो कैंडिड चल रहा है तो थोड़ा हिल लेते हैं, बट तब नहीं हिलते थे। सो स्टिल का मतलब होता है motionless. Smile through their hair का क्या मतलब है बच्चों? स्माइल थ्रू देयर हेयर मतलब जब भी आप बीच के आसपास खड़े होते हो, आपने देखा है बहुत तेज हवाएं चलती हैं, है ना, हवाएं से अब क्या होता है, बाल ऑब्वियसली मुंह पर आते हैं, है ना। आप स्माइल कर रहे हो और आपके फेस पे हेयर्स आ रहे हैं, तो उस चीज को यहाँ पे पोर्ट्रे किया गया है। Used when hair fall on a smiling face. At the uncle with the camera, a sweet face, sweet मतलब beautiful face, my mother's that was before was born, and the sea which appear to have changed less, wash their terribly transient feet. ये दोनों लाइंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, अभी आपको समझ में आ जाएगा 2 मिनट में कि क्यों इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो यहाँ पे टेरिबली का मतलब देख लेते हैं, टू अ ग्रेट एक्सटेंट, काफी हद तक, और ट्रांजिएंट मतलब जो चेंज होता रहता है, ठीक है। अभी मैं आपको लाइन बाय लाइन भी बताऊंगी, बट एक बारी समझ लेते हैं कि यहाँ पर बात क्या हो रही है। अब यहाँ पर बोला गया है, पोएट डिस्क्राइब कर रही है कि ये फोटो कैसे ली गई। इस पूरे के पूरे स्टैंजा में बात हो रही है कि how the picture was taken, कि ये वाली जो फोटो ली गई अभी हमने देखा, ये फोटो आखिरकार ली कैसे गई, ये यहाँ पर बताया जा रहा है। Her mother's uncle took the photograph and told them to stop and pause. तो वो फोटो खींची किसने, क्रेडिट्स किसको मिलेंगे फोटो के, मम्मी के अंकल को, ठीक है। मान लो भाई मेरी मम्मी की फोटो है और क्रेडिट किसको मिल रहा है, अंकल को, कि अंकल ने वो फोटो खींची थी, अंकल ने उन्हें बोला था रुक के पॉज करने के लिए, पोज करने के लिए, सॉरी पॉज नहीं, पोज करने के लिए। All three of them left their wet hair open and smile at the camera. तीनों के ही बाल खुले हुए थे और तीनों ही लड़कियां खड़े होकर स्माइल कर रही थी कैमरा की तरफ। पोइट की जो अटेंशन है वो जाती है अपनी मदर के फेस की तरफ।
है ना, वो अपनी मम्मी को देख रही होती है, which is described as a sweet face, और उसने अपनी मम्मी के फेस को क्या बोला है, स्वीट ब्यूटीफुल फेस बोला है। फोटोग्राफ जो है वो बहुत पहले लिया गया था, यानी कि पोएटेस खुद बोल रही है कि मैं पैदा भी नहीं हुई थी जब ये फोटो ली गई थी, ठीक है। The poet calls their feet terrible transient as they were so young by then and now they had grown older. On the other hand the sea which touch their feet has changed less. कहने का क्या मतलब है, ये लास्ट की दो लाइंस में क्या बोला गया है, एक कंपैरिजन दिखाया गया है, कंपैरिजन परमानेंट और टेम्पररी चीज में बोला गया है कि जो ये जो सी है, ये जो समुद्र है, ये परमानेंट है, ठीक है, ये चेंज नहीं होता, ये एक ही जगह रहता है। सो, इसलिए बोला है sea which appear to be changeless, जो चेंज नहीं होता। But on the other hand जो फीट है, फीट क्या रिप्रेजेंट कर रहा है एक बच्चे को, है ना, जो इंसान है वो चेंज हो जाता है। ट्रांजिएंट मतलब जो चेंज हो जाता है, है ना, बड़े हो जाते हैं बच्चे, नेचर बदल जाता है, ऑब्वियसली मॉर्टल्स होते हैं, डेथ हो जाती है, राइट। तो वही चीज यहाँ पर दिखाई गई है। क्या बोला गया है, poet calls their feet terrible transient. उन पोएट ने उन पैरों को क्या बोला है, ट्रांजिएंट। ट्रांजिएंट मतलब जो चेंज होते रहते हैं, as they were so young, क्योंकि भाई ये तो अभी बहुत बच्चे हैं, बारह साल की उम्र में फोटो ली गई है, है ना। ट्रांजिएंट क्यों बोला है, क्योंकि अभी तो ये चेंज होंगे, ये जो नन्हे पैर है ये बड़े भी होंगे, इस, इस तरीके से इसको बोला गया है। So, uh, the poet calls their feet terrible transient as they were so young and now they had grown older. और अब क्या हो गई हैं, तीनों ही लड़कियां जो गई थी, उसकी मम्मी भी और बाकी भी दो भी, वो भी अब बड़ी हो गई हैं। And on the other hand जो सी है, जिन्होंने उनकी फीट को टच किया था, है ना, पानी आ रहा था ना समुद्र का, अगर आप खड़े हो जाओ तो समुद्र का पानी पैरों को छूकर जाता है ना, तो वो जो सी है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं हुई है, ये यहाँ पर बताया गया है। क्लियर? अगर मैं आपको लाइन बाय लाइन बताऊं तो यही लिखा है। तीनों की तीनों स्टिल एकदम बिना हिले खड़ी हो गई एंड ऑब्वियसली उनके जो बैठे हंसते वो उनके फेस पे आ रहे थे एंड उनके जो अंकल हैं वो कैमरा से उनकी फोटो खींच रहे थे। उसकी मम्मी का जो फेस है वो बहुत ही स्वीट ब्यूटीफुल सा लग रहा था, इसलिए लिखा है माय मदर्स। एंड पोइट के पैदा होने से पहले ही, बिफोर आई वॉज बॉर्न, ये जो फोटो है बहुत पहले ली गई थी, ऑब्वियसली तब इसकी मम्मी बारह साल की थी, तो ये कहाँ से पैदा हुई होती। आगे बोला गया है जो सी है वो तो चेंज नहीं हुई, बट ये जो इनके नन्हे पैर है, टेरिबली ट्रांजिएंट फीट, ट्रांजिएंट मतलब चेंजिंग फीट, वो चेंज हुआ है। यहाँ पर इसका यूज डिफरेंस दिखाने के लिए किया गया है कि कैसे एक जो इंसान होता है वो मॉर्टल होता है, बड़ा हो जाता है, चेंज हो जाता है, मर जाता है इवेंचुअली, बट जो समुद्र है वो वहीं का वहीं रहता है। आगे चलते हैं। Some twenty thirty years later she would laugh at the snapshot. See Betty and Dolly, she would say, and look how they dressed us for the beach. The sea holiday was her past, mine is her laughter. Both re with the labored ease of loss. ठीक है, री का मतलब क्या होता है, डिसअपॉइंटमेंट व्यक्त करना, निराशा व्यक्त करना। एंड लेबर्ड ईज क्या होता है, विद लॉट ऑफ एफर्ट। अब यहाँ पे बात क्या की गई है, पहले तो मैं आपको ये बता दूं, तीन स्टेजेस में बात हो रही है यहाँ। अगर आप पहले स्टैंजा की तरफ देखो तो ये जो है यहाँ पर बचपन बताया गया है। पोएट जो है अपनी मम्मी का बचपन बता रही है कि मेरी मम्मी बारह साल के आसपास की थी।
है ना। यहाँ पे इन आ, वो पहला ही वाला स्टैंजा कंटिन्यू हो रहा है, तो यहाँ तक उसने अपनी मम्मी का बचपन बताया है। अब वो यहाँ पर क्या बताना शुरू कर रही है कि जब पोइटिस पैदा हो गई, ठीक है, ट्वेंटी थर्टी ईयर्स लेटर, यानी कि जो फोटो ली गई थी उससे बीस तीस साल की बाद वो बात बता रही है, तो ये मिड फेस बता रही है यहाँ पर। और वो क्या बोलना चाह रही है कि after twenty thirty years later she would laugh at the photograph, कि जब उसकी मम्मी जिंदा थी, वो बता रही है कि मम्मी पहले बारह साल की थी, उसके बाद आफ्टर ट्वेंटी थर्टी ईयर्स जब पोइटिस भी पैदा हो गई, यहाँ पर हमारी पोइटिस भी अब आ गई है फ्रेम में, पोइटिस भी पैदा हो गई, तो उसकी जो मम्मी है वो क्या कर रही है, वो उस फोटो को देख रही है। अभी तो मम्मी जिंदा है, वो उस फोटो को देख रही है और वो बहुत खुश हो रही है। और वो हमारी पोइटिस को साइड में बैठ के बता रही है कि देखो मेरे कजिन्स बेटी और डॉली, है ना, वो जो एक हाथ दोनों लड़कियों ने हाथ पकड़ा है, बोल रही है देख इस फोटो में देख मेरे कजिन्स बेटी और डॉली हैं, एंड कैसे इनके जो पेरेंट्स हैं इन्होंने हम तीनों को ड्रेस करा था, हम लोग हम लोग कितने फनी लग रहे थे। होता है ना हमें हमारी पुरानी पिक्चर्स सब तो बड़ी अच्छी लगती है और आज हम हंसते हैं, तो वही बात है, वो बोल रही देखो कैसे हमें ड्रेस किया गया था बीच के लिए। They would have plan to take a photograph beforehand, beforehand मतलब पहले ही। तो यहाँ पे उसकी मम्मी बता रही है पोएटेस को कि शायद ना इन्होंने पहले डिसाइड कर लिया था कि बच्चों की आज फोटो खींचेंगे, तो इसलिए हमें इन्होंने अच्छे से तैयार करके बीच पे भेजा था। सो पोएट जो है वो रिकॉल कर रही है सी हॉलीडे। अब तो जो तीसरा फेस है पोम का वो क्या है कि पोएट की जो मदर है वो अब इस दुनिया में नहीं है, खाली कौन बचा है, पोएटेस बची है। अब वो जो पोएटेस है वो रिकॉल कर रही है कि ये मेरी मम्मी का फेवरेट मोमेंट होता था, यानी कि अब जब मेरी मम्मी चली गई है तो वो याद कर रही है कि मेरी मम्मी का फेवरेट मोमेंट था पास्ट का, ये बीच हॉलीडे है ना, इसे वो बहुत याद करती थी। और मेरा फेवरेट मोमेंट क्या था, अब ये तो मेरी मम्मी का फेवरेट मोमेंट हुआ, बट मेरा फेवरेट मोमेंट क्या था, वॉज हर मदर लाफ्टर, कि जब मेरी मम्मी यहाँ हंसा करती थी ना, वो मेरा फेवरेट मोमेंट है। समझ में आया? दो फेवरेट मोमेंट की बात हो रही है कि मेरी मम्मी का फेवरेट मोमेंट था क्या, जब वो फोटोग्राफ देखती थी, मेमोरीज याद करती थी, और मेरा फेवरेट मोमेंट है जब मेरी मम्मी हंसा करती थी। दोनों के पास ही अब दोनों चीजें नहीं है, ना तो मेरी मम्मी के पास था कि वो दोबारा बीच हॉलीडे पे जा सकती है, और ना अब मेरे पास है कि मैं मेरी मम्मी की हंसी देख सकती हूँ, क्योंकि अब तो मेरी मम्मी है ही नहीं। Both the women would think about those past memories which they cannot live again, है ना। तो अब दोनों ही, जब उसकी मम्मी जिंदा थी वो अपने पास्ट के बारे में सोचती थी, बट वो यहाँ अब जा नहीं सकती थी। अब जब मम्मी नहीं है तो पोएटेस अपनी माँ के बारे में सोचती है, बट वो यहाँ जा नहीं सकती। दोनों ही पास्ट की मेमोरीज को नहीं जी सकते। They tried their best to adjust to what they lost. तो यही बचता है इंसान के पास कि वो अपनी लाइफ के साथ मूव ऑन करे। तो पोएटेस ने भी यही करा, ट्राई किया कि भाई वो आगे बढ़े लाइफ में। अब यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पर एक पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है, आगे भी मैं आपको बताऊंगी वैसे तो, ऑक्सीमोरॉन, ठीक है, जिसमें अपोजिट वर्ड का यूज हुआ है। लेबर्ड का मतलब होता है बहुत ज्यादा एफर्ट करना, ईज का मतलब होता है आराम, दोनों अपोजिट हैं, विलोम है। बट यहाँ पे लेबर्ड ईज का मतलब है क्या, एक साथ यूज करा है, इसका मतलब क्या है, लॉट ऑफ एफर्ट।
बोलने का क्या मतलब है कि कुछ 20-30 साल बाद शी शी यानी पोएट की मदर हंसा करती थी स्नैपशॉट यानी उस पिक्चर को देख के, और पोएट को बोला करती थी देख बेटी और डॉली को, एंड कैसे उनके पेरेंट्स ने हमें बीच के लिए ड्रेसअप किया था। अब सी हॉलीडे वो बोल रही है कि उनका पास था, मेरी माँ का पास था सी हॉलीडे और मेरा पास था उनकी लाफ्टर। दोनों ही डिसअपॉइंटमेंट में है, दोनों ही बहुत ज़्यादा सैड है क्योंकि वो पास्ट मोमेंट नहीं जी सकते। एंड बहुत सारे एफर्ट के बाद ये जो लॉस है, ये जो लॉस दोनों ने सहा है, इसको बहुत ज़्यादा एफर्ट के साथ वो लोग अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, लास्ट स्टैंजा पे आ जाते हैं। Now she is been dead nearly as many years as that girl lived. As that girl lived मतलब कब ली गई थी वो फोटो? बारह साल की। तो जब पोइट की मम्मी बारह साल की थी तब वो फोटो ली गई थी, और अब वो बोल रही है कि कोइंसिडेंस देखो कि मम्मी को मरे हुए भी बारह साल हो गए हैं, सेम नंबर है। ठीक है, और वो बोल रही है and of this circumstances there is nothing to say at all, it's silence silences. यहाँ पे क्या बात हो रही है एक बारी पहले देखते हैं। In the above line the poet says that her mother died twelve years ago, है ना, कि इसकी जो मम्मी थी वो बारह साल पहले ही मर चुकी है। अभी जब वो हमें ये बात बता रही है तब से बारह साल पहले ही वो मर चुकी है। और बोल रही है देखो कोइंसिडेंस की बात देखो कि ये जो फोटो ली गई थी जो मेरे हाथ में है वो भी तब ली गई थी जब वो बारह साल की थी। ठीक है, Whenever the poet thinks of her mother's death, she cannot explain what effect she has of her mother's death. तो वो बोल रही है जब भी वो अपनी मम्मी की डेथ के बारे में सोचती है वो स्पीचलेस हो जाती है, वो दुखी इतना बड़ा है कि वो कुछ आगे बोल ही नहीं पाती है। Death has silenced her mother. अब यहाँ पे दो बारी साइलेंस यूज हुआ है, है ना। कहने का क्या मतलब है कि एक साइलेंस तो भाई कि जो उसकी मम्मी को डेथ हुई, ठीक है ना, उसकी मम्मी मर गई, so death has silenced her mother which has also left her speechless, जिसकी वजह से हमारी पोइट भी साइलेंट हो गई, स्पीचलेस हो गई। तो एक साइलेंस तो तुम्हारा डेथ को रिप्रेजेंट कर रहा है और एक साइलेंस तुम्हारा स्पीचलेस होने को रिप्रेजेंट यहाँ पर कर रहा है। समझ में आ गया कि भाई यही लिखा है कि अब वो जो लड़की थी मरे हुए उसे बारह साल हो गए हैं, सेम एज जब फोटो ली गई थी, एंड अब पोइट के पास कुछ भी नहीं है कहने के लिए, nothing to say at all, क्योंकि ये जो दुख है ये बहुत ज़्यादा बड़ा है। एंड इस दुख ने, इस दुख से तो सब चुप हुए ही है, डेथ से तो उसकी मम्मी चुप हुई है, बट इसकी वजह से हमारी पोइट भी स्पीचलेस हो गई है, चुप हो गई है। ठीक है गाइस, सो यहाँ पर आपकी जो कविता है वो पूरी की पूरी खत्म होती है। एक बारी फटाफट से इसकी समरी देखते हैं और फिर मैं आपको पोएटिक डिवाइसेस बताऊंगी। The poem is a tribute, ये जो पोएम है ये पूरी की पूरी ट्रिब्यूट दिया गया है पोएट की मदर को। तो पोएट सबसे पहले पोएम की शुरुआत होती है और वो एक ओल्ड फोटोग्राफ को देख रही होती है। उस ओल्ड फोटोग्राफ में उसकी मम्मी होती है, ठीक है, एंड पिक्चर जो है बेसिकली उसमें तीन लड़कियां होती है, वन टू थ्री, जो बीच वाली होती है वो उसकी मम्मी होती है और मम्मी सबसे बड़ी होती है, तीनों कजन्स में सबसे बड़ी मम्मी होती है।
एंड मम्मी की उम्र उस फोटो में 12 साल की होती है। Beside her on both sides are her two cousins Betty and Dolly, जो कि उसकी मम्मी का हाथ पकड़ के रखे होते हैं और उनसे छोटे होते हैं। तो वो बताती है कि किस तरीके से उसकी मम्मी जब जिंदा थी वो बताया करती थी कि ये फोटो 12 साल की उम्र में ली गई थी जब वो लोग बीच हॉलीडे पे गए थे। उनके अंकल ने इस फोटो को लिया था। And poet could not help but notice her mother sweet face. तो जो पोएट है वो पिक्चर को देखते हुए अपनी मम्मी को देखती है, वो बोलती है उसकी मम्मी का फेस बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। एंड जो सी है वो क्या कर रहे हैं, उनके पैरों को छू रहे हैं। पैरों को उन्हें टेरिबली ट्रांजिएंट बोला है क्योंकि सी तो चेंज नहीं होती, but on the other hand transient मतलब जो चेंज होता रहता है, जो इंसान होते हैं वो मॉर्टल होते हैं और वो चेंज होते रहते हैं। तो उसकी मम्मी भी अब बच्ची नहीं रही, वो भी बड़ी हो गई। Which depicted that she changed over the years and the sea remained the same, है ना। टेरिबली ट्रांजिएंट क्या दिखाता है कि जो समुद्र है वो तो सेम ही रहा, बट उसकी जो मम्मी है वो ओवर द ईयर्स चेंज हो गई। आफ्टर ट्वेंटी थर्टी ईयर्स अब वो याद कर रही है कि जब उसकी मम्मी जिंदा थी तो उसकी मम्मी भी इस फोटोग्राफ को देख के हंसा करती थी एंड वो, अ, पोइट को, अ, वो फोटोग्राफ दिखाती और बताती कि कैसे उनके पेरेंट्स ने उन्हें ड्रेसअप कर, कर, अ, कर रखा था फॉर द बीच हॉलीडे, है ना। जब उनकी मम्मी जिंदा थी, पोइट याद कर रही है कि कैसे मम्मी मेरे साथ बैठा करती थी और मम्मी ये बताया करती थी कि देख हमारे पेरेंट्स ने कैसे हमें सजाया था बीच हॉलीडे के लिए, शायद उन्होंने पहले ही प्लान कर लिया था कि हम आज इनकी फ़ोटो खींचेंगे। उसके बाद वो बोलती है कि मेरे मम्मी की फेवरेट, अगर आप पास टाइम मेमोरी पूछो तो ये बीच हॉलीडे ही थी, और अगर आप मेरी फेवरेट पास टाइम मेमोरी पूछो तो मैं जब मेरी मम्मी को हंसते हुए देखती थी वो मेरी फेवरेट पास टाइम मेमोरी थी। हम दोनों ने ही कुछ ना कुछ खोया है, यानी कि मैंने तो अपनी माँ ही खो दी है, बट मेरी माँ ने क्या खोया था, अपना वो बचपन खोया था, एंड हम दोनों ही उस मोमेंट को कभी दोबारा नहीं जी पाए। दो स्वीट मोमेंट्स वर मेमोरीज नाउ, कि वो जो स्वीट पल थे वो अब क्या है, यादें बन गई हैं। ऐसा ही होता है, जो हम आज की डेट में स्वीट मोमेंट जीते हैं वो आगे चल के मेमोरीज ही बन जाती हैं बच्चों। Now the poet's mother had been dead for the past 12 years. अब पोएट की मदर को मरे हुए कितने साल हो गए हैं, 12 साल हो गए। द सेम एज जब ये फोटोग्राफ ली गई थी, which is the same number of her age when the photograph was taken. She cannot express the grief that has, uh, from her mother's absence, और वो उस दुख को नहीं बयां कर सकती। और यही होता है बच्चों, यही हमारी लाइफ होती है। हम लोग क्या करते हैं कि पूरा टाइम फोटोज में लगे रहते हैं, which is a very good thing, है ना। आज के ज़माने में it's like full of selfies, full of you know, uh, photographs and stuff, which is a very nice thing. हमें खींचनी चाहिए फोटो, बट हम उस मोमेंट को जीना भूल जाते हैं एंड वो मोमेंट्स आगे चल के मेमोरीज बन जाती है, आगे चल के यादें बन जाती हैं, राइट। तो इसलिए आप जिस मोमेंट में हो यार उस मोमेंट को जियो। जो आपके साथ लोग हैं ना, आप उनके साथ तब इंजॉय करो।
समझ में आ रहा है? एक फ़ोटो ले लो but it's it's not like कि पूरा टाइम फ़ोटो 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 ले रहे हो तो आपने वो मोमेंट ही खो दिया। तो आगे चल के आप क्या ही मेमोरी याद करोगे, आपको वही मेमोरी याद रहेगी कि हाँ यार मैं यहाँ बैठी थी और मैं फ़ोटो ही लिए जा रही थी। ठीक है सो दैट्स ऑल बच्चों, ये इस पोम की समरी थी हमारी। इसी के साथ हम लोग पोइटिक डिवाइसेस देख लेते हैं। सबसे पहली बात एलिट्रेशन क्या होता है? कोई भी एक लाइन है, ठीक है, मान लो एक लाइन मैंने यहाँ पर लिख देती हूँ, मैं यहाँ पर लिख देती हूँ एक लाइन तान्या आ, तान्या क्या लिखूँ? कुछ भी रैंडम लिख रही हूँ मैं। टीयर टू टॉय मतलब कुछ सेंस नहीं है इसका रैंडम लिखा है मैंने, ठीक है, कुछ भी वर्ड लिख दिया मैंने। अब यहाँ पे देखो, मान लो इमेजिन कर लेते हैं एक लाइन नहीं है, इसके अगर स्टार्टिंग के स्टार्टिंग के अक्षर का साउंड सेम है, जैसे टी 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 तो ये एलिट्रेशन है। कहने का क्या मतलब है, मैं आपको क्या सिखाना चाहती हूँ कि एलिट्रेशन क्या होता है, repetition of a consonant sound. अगर एक लाइन में कुछ वर्ड्स हैं और उसके ही स्टार्टिंग का जो साउंड है वो सेम आ रहा है तो वो एलिट्रेशन है। बहुत सारे एलिट्रेशन है पोम में, जैसे स्टूड स्टिल में देख रहे हो एस का साउंड जो है वो सेम है, थ्रू देयर में देख रहे हो टी टी से शुरू हो रहा है, माई मदर्स में एम एम, टेरिबली ट्रांजिएंट में टी टी, साइलेंस साइलेंसेस में एस एस। तो यहाँ पे ये सारे एग्जाम्पल हैं किसके, एलिट्रेशन के। साथ ही साथ ऑक्सीमोरॉन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये क्या होता है, जो खुद ही को कॉन्ट्राडिक्ट करे, ठीक है, खुद ही बोले और खुद ही की बात को कॉन्ट्राडिक्ट कर ले, अपोजिट बात बोल दे। तो यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बता दिया था लेबर्ड ईज, लेबर्ड मतलब होता है बहुत ज़्यादा एफर्ट, ईज मतलब आराम। सो यहाँ पर ऑक्सीमोरॉन यूज हुआ है। ये दो बहुत इंपॉर्टेंट पोएटिक डिवाइसेस हैं जिनका आप लोग प्लीज ध्यान रखना, ठीक है बच्चों पार्टी। सो यहाँ पर हमारी पूरी की पूरी ये जो कविता है ये समाप्त तो होती है। स्टिल अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, तो आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता देना। अगेन बोल रही हूँ, होमवर्क कर लेना, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, पांच क्वेश्चंस होंगे, होमवर्क सबमिट कर देना। कल मेंटी है, दोबारा याद दिला रही हूँ। और साथ ही साथ अगर आ, अच्छा लगा हो लेक्चर और लेक्चर्स आपको चाहिए हो ज़्यादा जल्दी से, तो मेरे को कॉमेंट करके बता देना। And yeah I will see you guys later. Thank you so much, bye bye.